E-point builds a desire for learning. Hello friends, मैं हूं अविनाश देवांगन और e-point चैनल में आप सबका स्वागत है। तो आज हम CSIR NET को ऑनलाइन कोर्सेज को आगे बढ़ाएंगे, जिसमें हम Real Analysis के चैप्टर Series के कुछ टॉपिक्स को हम देखेंगे। ये हमारे इस चैप्टर का ट्वेल्थ नंबर का पार्ट है। तो आज का हमारा टॉपिक है Cauchy's condensation test। हमने इसके पहले और भी बहुत सारे कन्वर्जेंस से रिलेटेड टेस्ट देखे हुए हैं। तो आज का हमारा टेस्ट जो है Cauchy's condensation test है। तो अगर आप हमारे इस टॉपिक के नोट्स को डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम देखते हैं आज के इस टॉपिक को। तो आखिर ये टेस्ट होता क्या है। If the function f n is a positive for all positive integral value of n, जितने भी पॉजिटिव एन वैल्यूज है उसके लिए हमने एक फंक्शन लिया f n, and the monotonically decreases as n increases, यानी कि एन जैसे जैसे इंक्रीज होते जाएगा, यानी कि एन जो है इन्फिनाइट की तरफ जाते जाएगा, तो ये जो हमारा फंक्शन जो हमने लिया है वो मोनोटोनिकली क्या हो जाएंगे, डिक्रीज होते जाएंगे। Then the two infinite series, हमने ये Series लिया एफ एन एंड Series, ये हमारे पास दो Series हमको मिल गए, series F n and series a to the power n f a to the power n, converge और diverge together, a being a positive integer greater than unity, यानी कि क्या बोल रहे हैं कि ए की वैल्यू जो है वो वन से ग्रेटर होनी चाहिए, और ये जो है टू जो Series हमने लिया है वो कन्वर्जेंट हो सकते हैं या फिर डाइवर्जेंट हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसमें जो एफ एन जो है हमारे पास Series, उस Series को सबसे पहले इस Series को, सॉरी यहाँ पर ये Series हम देखेंगे, यानी कि summation a to the power n f a to the power n, इसको फर्स्टली हम शो करेंगे कि ये जो Series हमारा वो कन्वर्जेंट है या फिर डाइवर्जेंट है। अगर ये हमको पता चल जाता है कि ये Series जो है वो कन्वर्जेंट है या फिर डाइवर्जेंट है, यानी कि जो हमारा ओरिजिनल जो Series है, यानी कि जो हमारे को Series जो है वो गिवन था, यानी कि एफ एन, वो भी क्या हो जाएगी, या तो कन्वर्जेंट हो जाएंगे या फिर डाइवर्जेंट हो जाएंगे। तो हम एक एग्जाम्पल लेके इसको समझते हैं। Test the convergence for the series. एक बात इसमें ध्यान रखेंगे आप कि जो हमको ओरिजिनल Series दिया है, तो अब हम यहाँ पर एक Series लेंगे और a to the power n f a to the power n, यानी कि जहाँ पर एन है वहाँ पर a to the power n हम पुटअप करेंगे। तो चलिए एग्जाम्पल को हम देखते हैं। One upon log two to the power p plus one upon log three to the power p plus so one. हमारे पास एंथ टर्म जो है ये हमको ये मिल गया। आ, यहाँ पर सॉल्यूशन देखते हैं। If p is less than और is is equal to zero, the given series is a obviously divergent, यानी कि जीरो से अगर लेस होता है पी की वैल्यू, तो हम यहाँ पर देखे हुए थे पहले पी टेस्ट से कि ये जो है Series जो है वो डाइवर्जेंट हो जाएगा। Now consider the case of p is greater than zero. P is greater than zero की कंडीशन में यहाँ पर क्या होगा, देखते हैं एफ एन जो हमको series से मिला हुआ था nth term one upon log n to the power p is greater than zero, तो f n decreases continuously as n increases, यानी कि एन को अगर मैं बढ़ाते जाऊं, एन की वैल्यू अगर हम इंक्रीज करते जाएं तो ये जो हमारे पास फंक्शन जिस हमने डेफिनेशन में देखा था फंक्शन जो है वो डिक्रीज होता जाएगा। तो हम एक क्या करते हैं, एक अल्टरनेट हम एक series और लेते हैं। तो उस series के लिए एन टर्म क्या होंगे, देखो a to the power n f a to the power n, यानी कि जहाँ पर हमारे पास एन था वहाँ पर हमने a to the power n put up कर रहे हैं। तो सबसे पहले a to the power n का हमने मल्टीप्लाई किया, n f a to the power n, इसकी वैल्यू क्या है one upon log n to the power p, f n की वैल्यू, तो हमने यहाँ पर एन के जगह a to the power n put up कर दिया, तो ये हमको एक एन टर्म मिल गया। यानी कि अब इसको हम सॉल्व करेंगे आगे, तो एन जो है ये लॉग के सामने आ जाएंगे, ये लॉग, लॉ ऑफ लॉग से यहाँ पर, फिर ये क्या होंगे, एन को हमने अलग लिख दिया n to the power p log a to the power p is equal to, ये जो है हमारे पास एक series बन गया, series वी एन हमने ले लिया। अब देखिए वी एन हमको मिल गया, तो हम वी एन प्लस वन अगर निकालते हैं यहाँ पर, क्योंकि हमको रेशियो निकालना है रेशियो टेस्ट से, तो a to the power n plus one upon a to the power n plus one to the power p log a to the power p, ये हमको मिल गया। अब दोनों का अगर रेशियो हम निकालते हैं तो रेशियो निकालने पर देखिए यहाँ पर log a to the power p और log a to the power p दोनों कैंसिल हो जाएंगे, और ये जो एन वाला टर्म है उसको हमने एक साथ लिख दिया पावर पी करके, और ये दोनों टर्म को हमने एक साथ लिख दिया। यानी कि अब देखिए इसमें हमको एन से डिवाइड करने पर हमको मिलता है one plus one upon n to the power p, और यहाँ पर जो है ये a to the power n वाला टर्म जो है वो कैंसिल आउट होकर हमको ओनली वन अपॉन ए मिल जाएगा। यानी कि हम अगर यहाँ पर लिमिट पुटअप करते हैं एन टेंस टू इन्फानाइट, तो हमको ये जो वाली वैल्यू जीरो मिल जाएगी, यानी कि हमको मिला a to the power p, यानी कि ओवरऑल हमको मिला वन अपॉन ए। तो one upon a is less than one किस केस में होंगे, जब ए की वैल्यू वन से ग्रेटर है, इस केस में जो है ये लेस देन वन होंगे। तो by D'Alembert ratio test हमारे क्या था, अगर ये वन से इसकी वैल्यू लेस हो जाती, इस रेशियो की वैल्यू वन से लेस हो जाती है, यानी कि जो हमने समेशन वी एन यानी कि हमने series वी एन लिया था वो जो है वो डाइवर्जेंट हो जाएंगे। अब series वी एन जो हमने लिया वो डाइवर्जेंट हो गए, तो by Cauchy's condensation test the given series f n is also divergent. यही बता रहे थे कि अगर इस, इसको हम टेस्ट कर लेते हैं कि डाइवर्जेंट है या कन्वर्जेंट है, तो हमको ओरिजिनल series यानी कि जो गिवन था वो भी पता चल जाएगा कि वो डाइवर्जेंट है कि कन्वर्जेंट है। तो हमको ये जो है series वो डाइवर्जेंट मिल गया। अब हम आगे नेक्स्ट एग्जांपल इसमें देखते हैं, अगर उस एग्जांपल से क्लियर नहीं हुआ तो इस एग्जांपल से इसको क्लियर करने की कोशिश करेंगे। तो test the convergence of the series, हमको ये series मिला हुआ है एक, इसका nth टर्म ये है, तो हम ये लेके चलते हैं।
यहाँ पर on adding a term, a one वाले टर्म यहाँ पर नहीं है, इसलिए हमने यहाँ पर वन वाले टर्म को ऐड कर दिया। तो log 1 to the power 2 upon 1 square. तो हमको एफ एन जो टर्म मिलता है ये log n square upon log n square. तो हम एक यहाँ पर एक एन टर्म लेंगे, यानी कि एक series के एन टर्म लेंगे a to the power n f a to the power n. तो हमने वही चीज़ किया, फिर से a to the power n का मल्टीप्लाई किए, जहाँ पर एन था वहाँ पर हमने a to the power n put up कर दिया। अब यहाँ से देखो a to the power n वाला टर्म कैंसिल हो जाएंगी, हमको मिलेगा क्या n log a square upon a to the power n, ये हमको मिल गया। अब यहाँ से देखिए वी एन, वी एन हमको क्या मिला, ये जो है पार्ट हमको वी एन के फॉर्म में मिल गया। अब इसका हम फिर से वी एन प्लस वन निकालेंगे और उसका रेशियो निकालेंगे। तो वी एन प्लस यानी कि एन प्लस वन स्क्वायर हमने यहाँ पुटअप कर दिया, देखो log a square upon a to the power n plus one. अब इसका हम रेशियो अगर निकालते हैं तो ये देखो log a square and log a square term cancel हो गए, हमारे पास बच गया यहाँ पर। यहाँ से भी a to the power nth वाला टर्म जो है कैंसिल हो जाएंगे, यानी कि हमको मिल गया a upon n plus one square upon n square, यानी कि हमने क्या किया एन स्क्वायर को इसके अपॉन में ला दिया, क्योंकि हमको इसको डिवाइड करने हैं और वन अपॉन एन के टर्म में कन्वर्ट करने हैं। देखिए अब इसको हमने एन से यहाँ पर डिवाइड किया तो a upon one plus n whole square is equal to a, यानी कि यहाँ पर जब हम लिमिट रखेंगे तो ये पोर्शन जो है यहाँ पर जीरो हो जाएंगे और हमको मिलेगा ओनली वन, यानी कि ए अपॉन वन। तो ए हमको मिला जो कि क्या है वन से ग्रेटर होंगे, ये हमने कंडीशन लिया था। अब जब भी वन से ग्रेटर है यानी कि D'Alembert ratio test है, हमको पता चल जाता है कि वी एन जो है series वी एन जो है वो कन्वर्जेंट होंगे। और by the Cauchy condensation test the जो हमारा ओरिजिनल series था यानी कि समेशन एफ एन जो था वो भी कन्वर्जेंट हो जाएंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही, हम आपके लिए और भी ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस लाएंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।